श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHI UPAY में आप सभी लोगों का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ सभी खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। जैसा कि आज मैं बताऊंगी कि सिंदूर का बहुत ही हमारे जीवन में महत्व होता है, क्योंकि ये हमारे पति की लंबी आयु का प्रतीक माना जाता है और विवाह के समय भी हिंदू दान की विधि का महत्व बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन पर आजकल लड़कियां रूढ़िवादी को मानते नहीं आजकल लोग, तो वो आजकल वैज्ञानिक महत्व ज़्यादा रखते हैं, इसलिए आजकल कुछ लेडीज सिंदूर नहीं लगाती हैं और वे ऑफिस के कामकाज में रहती हैं और सिंदूर नहीं लगाती हैं। लेकिन ये बहुत ही हमारे शास्त्रों में गलत माना गया है। अगर औरत की शादी हो गई है तो उसे सिंदूर लगाना अवश्य ही चाहिए, चाहे वो किसी ओकेशन पे लगाए, चाहे किसी अपने परिवार की शादियों में लगाए, लेकिन उसे सिंदूर का बहुत ही महत्व माना गया है। उन्हें सिंदूर लगाना चाहिए। इससे हमारे पति की आयु ही नहीं बल्कि हमारे पति की समृद्धि भी होती है, हमारे पति की कामकाज में बहुत ही ज़्यादा उन्नति होती है। तो आज मैं उनके नियम बताऊंगी कि किस तरह के नियम करने चाहिए। इससे पहले आप अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी आगे वीडियो मिलती रहे। तो अगर आप कमेंट भी कर दीजिएगा तो हमें बहुत अच्छा लगता है, तो आप लिख दीजिएगा हर हर महादेव। तो आगे बढ़ते हैं। जैसे कि नियम मैं आज बताऊंगी आपको। शादी के बाद अपने पैसे, शादी के बाद जब भी आप खरीदते हैं तो अपने पैसों का ही खरीदे सिंदूर, क्योंकि माना जाता है कि शादी के बाद अपने पैसों का लगाया हुआ सिंदूर बहुत ही हमारे को समृद्धि देता है और हमारे पति की लंबी आयु करता है। दूसरी बात मेरा कि दूसरी महिला का सिंदूर आप कभी न लगाएं। अगर आप कहीं गई हैं, आप अपना सिंदूर लेके नहीं गई हैं, दूसरी महिला से मांगकर आपको सिंदूर नहीं लगाना है। इससे हमारे पति की आयु तो घटती ही है और हमारे धन संपदा की भी कमी होने लगती है। सुहागन को कभी महिला, सुहागन महिला को कभी उपहार में जैसे गिफ्ट में मिल जाता है हमें सिंदूर, वो भी हमें कभी लगाना नहीं चाहिए। उससे भी हमारे पति की आयु घटती है और हमारे सुख समृद्धि की कमी होने लगती है। बगैर नहाए कभी आपको नहीं लगाना है, क्योंकि बगैर नहाए हम सुहाग की चीज़ें इस तरह नहीं लगा सकते। कोई भी चीज़ सुहाग की आपको बिना नहाए नहीं लगानी है। और लगाते समय पति की लंबी आयु की सोचें, भगवान माँ पार्वती से प्रार्थना करें, हे पार्वती माँ मेरे पति की लंबी आयु दो। जब भी आप लगाएं तो आप ये उच्चारण करते हुए लगाएं कि माँ मेरे पति की लंबी आयु हो। इस तरह से आप पूरी मांग पीछे तक भरनी है आपको, जिससे माँ की जिससे माँ आपकी सुनेंगी और आपके पति को लंबी उम्र देंगी। पीरियड में कभी नहीं लगाना है आपको। जब भी आपके पीरियड आए उसमें कभी नहीं लगाना है। अगर आप पीरियड के समय लगा लेती हैं तो ये आपको आने वाले समय में आपके पति का मान कम होता चला जाएगा, आपके पति का समाज में कहीं मान नहीं रहेगा, अपमान महसूस होता रहेगा।
आपको जब मान लो कभी गिर गया है आपका सिंदूर, तो उसे सिंदूर को ढंग से रखना है, आपको बच्चों की, बच्चों से दूर रखना है, क्योंकि अगर मान लो कभी गिर भी गया है सिंदूर आपसे तो उसे उठाकर आपको एक जगह मिट्टी में कहीं भी रख देना है, उसको आपको फेंकना नहीं है, नाली वगैरह में कहीं भी नहीं डालना है या सिंक में कहीं नहीं डालना है, उसको आपको उठाकर मिट्टी में रख देना। और भगवान से माफ़ी मांगनी है, हे माता रानी क्षमा कर दो, मेरे से गलती से गिर गया, क्योंकि माना जाता है कि सिंदूर गिरना बहुत ही अशुभ होता है, इससे आने वाले समय में हमारे पति के स्वास्थ्य पर परेशानियां आने लगती हैं। इसलिए आप जब भी सिंदूर रखें हमेशा ऐसे रखें जो बच्चे की पहुंच से बाहर हो और ज़्यादा परेशानी ना हो हमारे पति को। तो आगे मैं बताती हूँ कि दूसरों के सामने भी आपको कभी सिंदूर नहीं लगाना है, क्योंकि इससे क्या होता है, हमारे जो रिश्ते होते हैं, पति पत्नी के रिश्ते जो होते हैं, उसमें नज़र लग जाती है। और जब भी मान लो कभी कोई बैठा भी है आपके आसपास, तो आपको पल्ला करके, हमेशा पल्ला करके सिंदूर लगाना है। आपको किसी के सामने डायरेक्ट सिंदूर नहीं भरना है, उससे आपके पति के और आपके रिश्ते को नज़र लग जाएगी और आने वाले समय में आपका पति और पत्नी का रिश्ता कम होता चला जाएगा। सूखा सिंदूर लगाना है आपको, कभी भी गीला सिंदूर जो रेडीमेड आजकल आ रहे हैं सिंदूर, वो नहीं लगाना है। शुरू से प्रथा रही है सूखे सिंदूर की, इसलिए आप सूखा ही सिंदूर लगाएं। अगर आपका इच्छा होती है कि सिंदूर गिर जाता है, बल्कि गिरना तो और भी अच्छा माना जाता है। अगर हमारा सिंदूर लगाते समय नाक पर गिर गया है तो वो माना जाता है कि हमारा पति से प्रेम बढ़ रहा है। अगर गिर जाता है तो आप गीला करके थोड़ा सा तब लगा सकती हैं, लेकिन आपको सूखा ही लगाना है और माँ पार्वती का ध्यान करते हुए लगाना है। और उंगली से भी लगा सकते हैं या आप माचिस की तिल्ली से भी उसको लगा सकते हैं, और क्योंकि इससे मान सम्मान आपके पति का बढ़ता रहेगा। और आपको लंबा ही लगाना है, मैंने पहले भी कहा कि आपको नाक की सीध से लेके जाना है, बिल्कुल नाक की सीध से, और बिल्कुल लंबा सिंदूर लगाना है, इससे हमारे पति की लंबी आयु रहती है। अगर कुछ महिलाएं जैसे टेढ़ी टेढ़ी मांग निकालती हैं, वो टेढ़ा ही सिंदूर लगा लेती है, वो बहुत ज़्यादा गलत माना जाता है। इससे माना जाता है कि वो पति से दूर होती चली जाती हैं। तो आपको बिल्कुल भी टेढ़ी मांग में सिंदूर नहीं लगाना है, आपको बिल्कुल सीधी मांग में भी नाक की सीध में सिंदूर लगाना है। और यही शुरू से, यही शास्त्रों में भी लिखा है कि शुरू से यहीं से ही सिंदूर लगाया जाता है, टेढ़ी मांग में आपको बिल्कुल भी नहीं लगाना है। नवविवाहित इस नवविवाहित जो स्त्री को सिंदूर मिलता है वो आप उठाकर रखें, संभाल कर रखें, बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। और वो सिंदूर आप लगा सकती हैं किसी ओकेशन पर, किसी आपके फंक्शन पर, वो सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है। और जब भी आप ब्यूटी पार्लर जाएं, कभी भी ब्यूटी पार्लर वालियों से सिंदूर नहीं लगाएं, उनका आचरण हमें पता नहीं रहता किस व्यवहार का है। तो आप ब्यूटी पार्लर में जाकर उनके हाथों से सिंदूर ना लगाएं, खुद सिंदूर लगाएं, ये भी बहुत गलत प्रभाव डालता है।
या अपने पति के हाथ से भी आप लगवा सकती हैं। सपने में अगर आपको सिंदूर दिखता है, बहुत अच्छा माना जाता है सपने में सिंदूर दिखना, और माना जाता है कि मायके से हमारे कोई खुशखबरी आने वाली है या आ, हमारे घर में ही कोई शुभ समाचार आने वाला है। अगर कुंवारी को कुंवारी लड़कियां हैं, उन्हें उन्हें मनचाहे पति के लिए वो करना है, वर मांगना है, तो क्या करना है, उन्हें सरसों के तेल में सिंदूर मिलाकर एक स्वास्तिक बनाना है, एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, जिससे उनके घर में उनकी मन्नत पूरी होगी और मन्नत पूरी होने से उन्हें अच्छा वर मिलेगा और जल्दी ही उनकी शादी हो जाएगी। और क्या करना है आपको, जब भी आप, जैसे बहुत सारी लेडीज़ अपने ऑफिस में रहती हैं, टाइम नहीं निकाल पाती हैं और सिंदूर लगाना उन्हें अच्छा नहीं लगता है, आप ओकेशन पर ज़रूर लगाएं। मैं बार बार ये कहती हूँ, जैसे करवा चौथ होती है, तीज का त्यौहार होता है और बहुत से ऐसे त्यौहार हैं, पूजा पाठ हैं जिसमें आपको ज़रूर लगाना चाहिए। कभी भी पूजा पाठ अगर आप बैठ रहे हैं तो बिना सिंदूर के नहीं बैठना चाहिए। वैसे तो पूजा के समय भी सिंदूर लगा कर ही बैठना चाहिए। अगर आप नहीं बैठती हैं तो बहुत ही ज़्यादा गलत माना जाता है। आपको गीला सिंदूर नहीं यूज़ करना है। आप अगर ओकेशन पर भी लगा रही हैं, आपको सूखा ही सिंदूर लगाना है। बहुत ही अच्छा माना जाता है। कामाख्या माता का सिंदूर माना बहुत अच्छा जाता है। अगर आप कामाख्या माता के मंदिर जा रही हैं, वहाँ से सिंदूर जरूर लेकर आएँ। इससे हमारे क्या होता है, पति की सौभाग्य, पति को लंबी आयु मिलती है और हमारे घर में तरक्की होने लगती है। कुछ औरतें क्या करती हैं, सिंदूर लगाते समय ध्यान नहीं रखती हैं और सिंदूर बिखर जाता है, हमारे घर में दुख और आने लगता है और माँ लक्ष्मी हमारी रूठ कर चली जाती हैं। सिंदूर से बहुत सारे उपाय किए जाते हैं। सिंदूर ऐसी चीज़ है किसी के सामने नहीं रखना चाहिए। आपको अपना सिंदूर छुपा के रखना चाहिए, किसी की नज़रों के सामने ना हो, क्योंकि सिंदूर आपका सिंदूर अगर किसी के हाथ पड़ गया तो कोई उल्टा सीधा भी कर सकता है। आपको अपना सिंदूर छुपा के रखना चाहिए, किसी के आगे नहीं रखना चाहिए, बल्कि आपके जो भी आपके मेकअप के सामान की चीज़ें हैं, आपके पति की स्वास्थ्य वर्धक चीज़ें हैं, जैसे आप मेकअप के सामान की जो मैं कहना चाह रही हूँ, मेकअप के सामान की चीज़ें हैं, जैसे सिंदूर है आपका, बिछुए हैं आपके जो प्रतीक मानी जाती हैं, चूड़ियाँ हैं, वो आपको किसी औरत के सामने खाली नहीं छोड़नी है। कोई भी इन चीज़ों से आपके टोटका वगैरह कर देती हैं तो इससे बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगती है। इससे स्वास्थ्य संबंधी परेशानी तो होती ही है और हमारे घर में धन की गिरावट होने लगती है। आपको क्या करना है, आपको सिंदूर के अंदर एक रुपये का सिक्का जरूर रखना है। बहुत ही शुभ माना जाता है। एक रुपये का सिक्का जरूर रखें अपने सिंदूर में। और इससे क्या होता है, हमारे पति की लंबी आयु तो होती ही है, हमारे घर में धन वृद्धि होने लगती है और हमारे घर में सुख शांति बनी रहती है। आपको बहुत अपने सिंदूर का ध्यान रखना है, किसी के आगे नहीं रखना है, आपको छिपा के रखना है। जब भी आप सिंदूर लगाएं तो ध्यान से लगाएं, सिंदूर कहीं बिखरे ना। सिंदूर लगाते समय अपने पति का ध्यान करना है, माँ पार्वती का ध्यान करना है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर।